नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ACN की खास पेशकश एक मुलाकात में। एक मुलाकात में हम आपकी मुलाकात दो लोगों से करवा रहे हैं। बताना चाहेंगे कि वैसे तो कई संस्थाएँ और संगठन भारत में संचालित किए जाते हैं, लेकिन उनमें से एक लायंस क्लब जो है, जो लगभग सौ सालों से संचालित होते हुए काफी कार्यों को अंजाम दिया है। समाज हित हो, लोगों की भलाई हो, एजुकेशन हो, मेडिकल हो, अनेकों क्षेत्रों में लायंस क्लब ने अपनी जो है रहते हुए काफी काम किए हैं। और इस वक्त जो हमारे साथ मौजूद हैं वो है सुमन पांडे मैडम, और एक है सचिव जो हैं जो नियुक्त की गई हैं, उनका नाम है रश्मि अग्रवाल। तो हम बताना चाहेंगे कि अभी नियुक्ति इनकी हो चुकी है, शपथ ग्रहण जो 26 तारीख को होने वाला है। उसके पूर्व ही हमने इनसे एक समय मांगा और जानना चाहा कि जब नियुक्ति हो जाएँगी, ये इनको प्रभार सौंप दिया जाएगा तो किन तरह कैसे कार्यों को ये अंजाम देगी, अपने दायित्वों का निर्वहन कैसे करेगी। तो करेगी। तो सुमन मैडम, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में, और रश्मि मैडम आपका भी स्वागत है।
धन्यवाद। धन्यवाद।
आप सर, वो बन के आ रही हैं, अध्यक्ष बन रही हैं लायंस क्लब में।
जी, जी, जी।
आपका, आपकी पृष्ठभूमि क्या है, कब से जुड़ी हैं आप लायंस क्लब से?
मैं लायंस क्लब में 2005 से जुड़ी हूँ। लायनेस क्लब में। लायंस क्लब में तो अभी मेरे को तीन साल हुए हैं, लेकिन मेरी बड़ी इच्छा थी लायंस क्लब durg सिटी के गतिविधि और कार्यों को देख के बहुत इच्छा थी कि मैं जब भी समाज सेवा करूँ और कोई बड़ा अचीवमेंट करूँ तो मैं चाहती थी कि मैं Lions Club of Durg city से ही करूँ, क्योंकि वहाँ हमारे बहुत ऊर्जावान साथी लायन लोग हैं और भारी सहयोग मिलता है। और मैं अभी तीन साल हुए हैं मुझे ज्वाइन किए और इस वर्ष 2024-25 के लिए मैं अध्यक्ष चुनी गई हूँ। मुझे इस पर बड़ा गर्व है।
आपकी पारिवारिक पृष्ठभूमि कैसी क्या है?
आ, मैं मेरे फादर शिक्षा विभाग में प्रिंसिपल थे मल्टीपर्पज़ स्कूल से और मैं हमेशा शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करना चाहती थी। मुझे बहुत अच्छा लगता था और सेवा कार्य मैंने बचपन से सोचा था कि मैं जब भी मेरा एक ध्येय रहेगा कि मैं हमेशा सेवा कार्य को अंजाम देती रहूँ।
रश्मि मैडम हमारे साथ मौजूद है। रश्मि मैडम बताएँगे आप सचिव चुनकर आ रही हैं। आप कब से जुड़ी लायंस क्लब से और सचिव बनने के बाद आप कैसे अपने कामों को अंजाम देंगे?
मैं 2013 से लायंस क्लब की मेंबर हूँ और मैं प्रेसिडेंट नहीं 2013 में मैं प्रेसिडेंट रह चुकी हूँ। मैं 2010 से मेंबर हूँ और मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ सेक्रेटरी के लिए। और जो हमारा काम होता है, जो भी लायंस में हम काम करते हैं, गतिविधियाँ करते हैं, उनको हमको इंटरनेशनल में रिपोर्टिंग करना होती है। तो सेक्रेटरी का काम है उन सब कार्यों की रिपोर्टिंग करना, सब पत्र व्यवहार करना, जो भी सेक्रेटरी वो सब हम करेंगे, जो भी हमारा कार्य होगा।
और अभी जो अभी शपथ ग्रहण है, किन किन मेहमानों की उपस्थिति है और कौन शपथ ग्रहण में शामिल हो रहा है?
जी। हाँ, आ, हमारे यहाँ जीएम सर आ रहे हैं।
bhilai स्टील प्लांट के
इस्पात इस, bhilai स्टील प्लांट से सत्यरंजन भट्टाचार्य जी आ रहे हैं मुख्य अतिथि के रूप में। हमारे शपथ अधिकारी के रूप में लायन विजय अग्रवाल जी, जो कि वाइस डिस्ट्रिक्ट गवर्नर हैं हमारे इंटरनेशनल लायंस क्लब के। और इसमें आ रहे हैं हमारे राजेश जैन जी, वो जो कि रीजन मैन हैं, और ललित भंसाली जी जो कि जोन मैन हैं। इन सब के बीच हमारा शपथ ग्रहण होना है, जो कि 26 जून को तय हुआ है।
सचिव हैं आप, सौ साल से स्थापना होने के बाद से किन किन महत्वपूर्ण कार्यों को अंजाम दिया है लायंस क्लब, आप बताएँगे?
लायंस क्लब इंटरनेशनल एक मतलब विश्व की सबसे बड़ी समाज सेवी संस्था है और 2017 से है, इसका शुभारंभ हुआ है, आप जानते ही हैं। मेलविन जोन्स इसके संस्थापक हैं और हमारा जो कार्य है ज़्यादातर समाज सेवा, उसमें शिक्षा, चाइल्ड कैंसर, डायबिटीज़ और है हंगर रिलीफ एंड आपदा प्रबंधन, हम मतलब हर क्षेत्र में काम करते हैं, सेवा के हर क्षेत्र में काम करते हैं। और जो भी सेवा कार्य हम हम चाहते हैं कि हम आपके चैनल के माध्यम से लोगों को कहना चाहते हैं कि वो हमारे साथ जुड़े और आपकी जो प्रॉब्लम हो वो हमसे बताएँ तो हम उनकी मदद कर पाएँगे, हमको ज़्यादा अच्छे से जानकारी हो पाएगी कि किसको हमारी सेवाओं की ज़रूरत है, तो हम प्रयास करेंगे कि हम उनकी मदद कर सकें।
आप बहुत अच्छी बात बोली कि हमारे साथ जुड़ो। अक्सर देखा गया है लायंस क्लब लायंस क्लब एक महँगी संस्था माना जाता है, इसमें बहुत रिपोर्टेड और रिच फैमिलीज़ इन्वॉल्व होती है, ऐसा लोगों के दिलों में है। तो सामान्य वर्ग क्या इसमें इन्वॉल्व होकर कार्य नहीं कर सकता?
कर सकता है, क्योंकि ये अनुदान से संस्था संचालित होती है। इसमें सारे लोगों से हम अनुदान इकट्ठा करते हैं। सरकारी संस्थान, गैर संस्कार सरकारी संस्थान भी इसमें सहयोग करती है। जो सेवा कार्य करने के इच्छुक हैं, जिनमें जोश है, जिनमें जज्बा है, उनको एक प्लेटफॉर्म की ज़रूरत होती है। और मैं समझती हूँ लायंस क्लब durg सिटी या लायंस क्लब कहीं भी अच्छा प्लेटफॉर्म है आपको सामाजिक सेवा देने के लिए। अ, बहुत सारी सेवाएँ हो रही हैं, लेकिन हम लोग को फिर भी ऐसा लगता है कि कई चीज़ों में सरकार असफल है, उसको चाहिए लोगों का सपोर्ट। सामाजिक सेवा वैसे तो चार स्तंभ माने गए हैं, चौथा स्तंभ आप पत्रकारों का है, लेकिन मैं मानती हूँ, मेरा मानना है कि पांच स्तंभ है। पांचवा स्तंभ ये सेवा संस्थान होनी चाहिए। इसके बिना काम संपन्न पर्याप्त और सही रूप में नहीं हो सकता। इसलिए हर समाज सेवी संगठन और संस्था को सेवा के क्षेत्र में आना ही चाहिए।
और हमारा जो लायंस क्लब durg सिटी ना, इसके चार परमानेंट प्रोजेक्ट चल रहे हैं। एक मानवता शाला है जहां हम मंद बुद्धि बच्चों को पढ़ाते हैं, उनको रोजगारमुखी शिक्षा भी दे रहे हैं, दोना पत्तल बनाने का, अगरबत्ती बनाने का, ये सब प्रशिक्षण भी दे रहे हैं बच्चों को।
हम्म।
और एक हम लोगों का प्याऊ घर है और यात्री प्रतीक्षालय है जेल के बिल्कुल पास में। और एक हम लोगों ने तिरगा गांव है ना, वहाँ पे हमको तीन एकड़ के खो खो मैदान भी है हमारा, और वहाँ पे हमारे जो संस्थापक हैं मेलविन जोन्स, उनका चौक भी हम लोगों ने बनाया है उस गांव में। जैसे हम लोग चार परमानेंट प्रोजेक्ट तो संचालित करते ही हैं। इसके पहले हम लोग सर अपनी ये जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल durg में, उसमें एक मेल वार्ड भी था, वो पूरा लायंस क्लब durg सिटी से ही संचालित होता था, लेकिन अभी उसको तोड़ दिया गया है, इसलिए वो बंद है। बाकी ये चार तो हम संचालित कर ही रहे हैं।
नारी उत्थान के लिए क्या करेगा प्रयास?
बस अभी आपको ये एक बात बता दूं कि हमारे क्लब में अभी चालीस मेंबर हैं और समझिए उसके एक चौथाई महिलाएं हैं उसमें। और अभी की बार जो अध्यक्ष, सचिव और कोषाध्यक्ष तीनों महिलाएं हैं, तो हम नारी सशक्तिकरण के लिए काम करेंगे। और आप सोच लीजिए हमारा क्लब नारी सशक्तिकरण में जो एक चौथाई महिलाएं हैं, लेकिन तीनों बड़े पद में हम तीनों महिलाएं ही हैं। और इस साल हम सोच रहे हैं कि महिलाओं के उत्थान के लिए, स्किल डेवलपमेंट के लिए कुछ कार्य करेंगे, रोज उनके व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रशिक्षण।
सुमन पांडे बताएंगे कि जैसे और भी कई अध्यक्ष प्रेसिडेंट हुए हैं, वो ऐसा कौन सा काम नहीं कर पाए हैं जिनको आप अंजाम देंगे, आप करेंगे पूरा?
अ, बहुत सारे काम हैं। अ, मैं तो यूथ पे काम करना चाहूँगी। मुझे आने वाली पीढ़ी को सशक्त बनाने, मेरा फोकस सबसे ज़्यादा यूथ पे रहेगा। हर अध्यक्ष अच्छा काम करता है अपने इससे लेके, लेकिन उसमें फिर भी कहीं ना कहीं हम काम अपने तरफ से बहुत अच्छा देते हैं, लेकिन छोटी-छोटी कमी रह जाती है। वो यूथ के लिए मेरा फोकस मेन रहेगा और महिलाओं को बराबरी का दर्जा। अभी भी बहुत नारी सशक्तिकरण में बात होती है, लेकिन वो चीज़ नहीं बन पा रही है जो हमें चाहिए। इसलिए हम चाहते हैं कि हम यूथ पे काम करें, युवा वर्ग को रोजगार उपलब्ध कराएं, आ, बहुत सक्षम लोगों को जोड़ें और बड़े-बड़े बिजनेसमैन, व्यापारी लोगों को जोड़ें और नए बच्चों के लिए जो रोजगार चाहते हैं उन लोगों के लिए रोजगार मुहैया कराएं। और इसमें महिलाओं की भी प्रॉपर भागीदारी चाहते हैं। तो मेरा तो सबसे ज़्यादा रहेगा। वैसे शिक्षा और स्वास्थ्य, सबसे पहले स्वास्थ्य पे ध्यान देना होगा और मैं स्वास्थ्य पर भी काम करूँगी। अ, अगर स्वस्थ नहीं रहेगा इंसान तो कुछ काम नहीं कर सकता। अ, हमारा अंधत्व निवारण पे भी रहेगा, अ, कैंसर पे भी काम रहेगा और डम बच्चों पे भी हमारा फोकस रहेगा। इस तरह से मैंने बहुत सारे अपने एजेंडा बनाए हैं और मैं चाहती हूँ कि हमारे Lions Club of Durg city के सारे सक्रिय साथी उसमें सहयोग देंगे। मैं जानती हूँ प्रॉपर सहयोग देंगे और durg सिटी का काम बहुत अच्छा होगा।
और पर्यावरण के लिए इस बार हम लोगों ने 5000 पौधे लगाने का संकल्प लिया है।
हाँ, टारगेट रखा है।
अब देखिए जो हम
जैसे प्रयास स्कूल सुपेला है, उसको भी गोद लिया हुआ है लायन।
हाँ जी, हाँ जी। ऐसे ही मानवता शाला हमने गोद लिया
तो इस तरह के
नहीं, हमने गोद नहीं ली है, हमारे, हमने खुद ही बिल्डिंग बनाई है और हमारे क्लब से ही संचालित होता है वो।
है, वो हमारा चलता है। हम्म।
पहले आप लायनेस क्लब में थी, महिला विंग कहलाती है, अब आप लायन में हैं। तो क्या दोनों में फर्क है, दोनों की कार्यप्रणाली किस तरह की?
हाँ, दोनों के अपने अपने हैं तरीके। लायनेस क्लब भी बहुत सक्रिय और महिलाएँ तो बहुत बढ़, बढ़ चढ़ के काम करती हैं। मैं लायनेस में भी हूँ और बहुत सारे अच्छे अच्छे पदों में रह के मैंने लायनेस में काम किया है और अभी तो भविष्य में हमारी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बनने वाली हमारी रश्मि अग्रवाल जी भी हैं। लेकिन हमने लायनेस में बहुत अच्छा काम किया है। उसके साथ साथ हम लायन बन के और संपूर्ण फील करते हैं, क्योंकि जो विंग की बात आती है ना, अ, महिला और पुरुष, वो चीज़ वहाँ ख़त्म हो जाती है। इसलिए वहाँ हमको ना समानता दिखती है कि हम ना महिला है ना वो, हम सब बराबर हैं। इसलिए वहाँ जो काम करने का मज़ा और अच्छा लगता है और कॉन्फिडेंस आता है, वो बहुत बड़ी चीज़ है। इसलिए हमने लॉयन ज्वाइन किया और लायन ज्वाइन करके बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं।
और, और लायंस क्लब जी।
और रश्मि मैडम बताएँगे आपकी जो अभी आप लोगों की एक मीटिंग होती है महीनों में या दो महीनों में एक होती है, अपना लेखा जोखा पूरा प्रस्तुत किया जाता है जो आपके ट्रेजरर होते हैं उनके सामने, वो क्या प्रक्रिया होती है?
हम्म, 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 हम्म।
क्या वो जिला स्तर पे होता है या प्रदेश स्तर पे होता है?
नहीं, नहीं, ये हर क्लब अपने अपनी बीओडी मीटिंग ऑर्गेनाइज करता है।
हम्म।
हर महीने मतलब जैसे अध्यक्ष के ऊपर बीओडी मेंबर्स होते हैं कि अध्यक्ष खुद फैसला नहीं कर सकती कि मैं ये काम करूँगी।
हम्म।
जब हमारी मीटिंग होती है वहां पे अध्यक्ष अपनी बात रखती है कि मैं ये करना चाहती हूँ, फिर बीओडी मेंबर्स भी अपनी सलाह देते हैं कि हाँ ऐसा करते हैं। जैसे अब पौधारोपण की बात है कि मेरे को, तो फिर वो सलाह देते हैं कि यहाँ कर लो, फिर हम पौधे लाएंगे कि कोई उसकी सुरक्षा की व्यवस्था करेगा। तो कोई भी काम करने से पहले बीओडी मेंबर्स के साथ मीटिंग होती है।
ACN के दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे?
आ, हमारा ध्येय वाक्य है हम सेवा करते हैं, और इस साल हमारे डिस्ट्रिक्ट का प्रोजेक्ट है सेवा परमो धर्म। तो मैं हर रसूखदार और हर सक्षम और सभी लोगों से ये चाहती हूँ कि कहीं ना कहीं इन बातों को अमल करें और जितनी ज़्यादा अपने से हो सके समाज सेवा को सम, अपने आप को समाज सेवा में समर्पित करें और सेवा ही परम धर्म का राह अपनाएँ। सभी दर्शकों को मैं शुभकामनाएँ देती हूँ।
आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं कहना चाहती हूँ कि आप सभी हमारी संस्था से जुड़ के सेवा के कार्यों में हमारे हमें हमारे सहभागी बने और अगर कुछ हमारी सेवाओं की आपको ज़रूरत है तो आप हमसे संपर्क करें। हम शाहीन मैडम को नंबर दे देंगे अपना, तो आप उनके माध्यम से हमसे संपर्क कर सकते हैं।
तो ACN के दर्शकों के लिए खास पेशकश आप सभी के लिए थी। हमारे साथ मौजूद थी अध्यक्ष लायंस क्लब की सुमन पांडे मैडम और सचिव रश्मि अग्रवाल मैडम। दोनों ने अपने अनुभव बताया और क्या करेंगी इसके साथ जुड़ करके अपने नियुक्ति के बाद में किन किन कदमों को उठाएँगी और लोगों के कल्याण के लिए क्या क्या करेंगी बताया उन्होंने। आगे भी हमारे साथ बने रहेंगी। आप सभी 26 तारीख को जो शपथ ग्रहण है उसके साक्षी बन सकते हैं। देखते रहिए ACN news.